सब्सक्राइब कीजिए ई Hindi उर्दू चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हमारे टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, ई Hindi उर्दू चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ whatsapp के लिए एक न्यू और अमेजिंग अपडेट रोल आउट हो रहा है एंड्रॉइड के लिए भी और आईओएस के लिए भी, ठीक है। तो इसका जो अपडेट, जो न्यू फीचर लॉन्च हो गया है दोस्तों, प्रॉक्सी का लॉन्च हो गया है, तो उसको कैसे यूज करते हैं हम जो इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जो है गूगल प्ले स्टोर में जाके whatsapp को अपडेट कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन कीजिए, यहाँ पे सर्च कीजिए whatsapp और whatsapp को अपडेट कीजिए, ठीक है। अपडेट करने के बाद इसको ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आप ये जो प्रोसेस है आप अपने आईफोन्स में भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको टॉप राइट साइड कॉर्नर में जो है थ्री डॉट्स मिल जाएंगे, उस पर टैप करके यहाँ से सेटिंग्स को ओपन कीजिए, ठीक है। सेटिंग्स में यहाँ पे आपको स्टोरेज एंड डेटा का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, उस पर टैप कीजिए और यहाँ पे थोड़ा स्लाइटली नीचे स्क्रॉल कीजिए, लास्ट में आपको ऑप्शन मिल जाएगा प्रॉक्सी सेटिंग्स का, ठीक है। तो प्रॉक्सी सेटिंग्स को ओपन कीजिए। तो यहाँ से सबसे पहले आप जो है यूज प्रॉक्सी को इनेबल कीजिए। तो आपने तो इसको इनेबल किया है, ठीक है। अब इसका यूजर्स क्या है, किस समय आप जो है कब इसको यूज करते हैं, अब मैं आपको अब ये बताने वाला हूँ। तो जब भी अगर आपके पास वाईफाई या फिर मोबाइल डेटा जो है आपके पास whatsapp के लिए वर्क नहीं कर रहा है, तो उस समय जो है दोस्तों आप ये प्रॉक्सी सर्वर का जो है यूज कर सकते हैं। प्रॉक्सी सर्वर का मतलब ये है दोस्तों, एक तरह का ये वीपीएन ही रहता है। तो आप जो है कोई दूसरे कंट्री का, दूसरे रीजन का जो है वीपीएन यहाँ पे आप इंटर करके आप अपने whatsapp के जो भी इंटरनेट इश्यूज वगैरह रहते हैं उसको फिक्स कर सकते हैं थोड़े समय तक के लिए, ठीक है। तो आप ये इमरजेंसी में यूज कर सकते हैं, जहाँ पे कुछ कुछ जगह पे जो है दोस्तों whatsapp ब्लॉक ही रहता है, वहाँ पे आप वो रीजन में जो है वो जगह पे whatsapp को यूज भी नहीं कर सकते। अगर आपको वहाँ पे इमरजेंसी में whatsapp को यूज करना है तो उस समय जो है आप ये फीचर का यूज कर सकते हैं। बहुत ही यूजफुल सा फीचर है। अगर आपको प्रॉक्सी के जो भी आईपी एड्रेसेस अगर आपको मालूम करना है तो आप इसको जो है ऑनलाइन गूगल में जो है सर्च करके इजीली वहां से आप आईपी एड्रेस लेके यहाँ से आप जो है कनेक्ट कर सकते हैं। तो सेट प्रॉक्सी पे टैप कीजिए और वो जो आईपी एड्रेस रहता है वो यहाँ पे आपको जो है इंटर कर लेना है। कुछ भी आईपी एड्रेस आपको ऑनलाइन गूगल में मिल जाएगा, ठीक है। वो एंटर करने के बाद आप जो है यहाँ से आप इजीली उसको जो है कनेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से प्रॉक्सी सर्वर को आप अपने whatsapp के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो बस दोस्तों ज़्यादा कुछ है नहीं इस वीडियो में बताने के लिए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ गया हो तो दोस्तों लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए, क्योंकि दोस्तों इसी तरह के अमेजिंग इंटरेस्टिंग डेली वीडियोस हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.